हेलो गाइस, आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि किस तरह से चांदी की जितनी भी चीज़ें हमारे घर में रहती हैं उसे हम किस तरह से क्लीन करें। आपके सामने मैं एक चांदी की शिवजी की प्रतिमा क्लीन करके साफ़ करके दिखाऊंगी कि किस तरह से क्विकेस्ट और ईजीएस्ट वे से हम इसे क्लीन करें। और आप इसकी कंडीशन देख सकते हैं, पहले ये इस तरह की है और क्लीन होने के बाद इस तरह की बहुत ही अच्छे से चमक जाएगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि इसी तरह के टिप्स एंड ट्रिक्स आपको आगे भी मिलते रहें। मैं टाइम सेविंग टिप्स आपके लिए लाती रहती हूँ, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। यहाँ पर हमारे पास है ये चांदी की शिवजी की प्रतिमा। आपको मैं इसे पहले दिखा रही हूँ, इसकी कंडीशन देख लीजिए और लास्ट में इसकी कंडीशन देखिएगा कि कितने अच्छे से ये चमक जाएगी। इसमें जो पीलापन है वो एकदम ख़त्म हो जाएगा और जिस तरह से सिल्वर में चमक होती है उस तरह की ये चमक जाएगी। सिल्वर क्लीनिंग के लिए हमें सिर्फ तीन चीज़ों की रिक्वायरमेंट है। First one is Colgate tooth powder. Colgate tooth powder ही हमने लेना है। मार्केट में बहुत सारे टूथ पाउडर्स आते हैं, लेकिन सिल्वर क्लीनिंग के लिए बेस्ट एंड बेस्ट सिर्फ कोलगेट टूथ पाउडर ही है। ओके, तो हम कोलगेट टूथ पाउडर की थोड़ी सी अमाउंट जो है वो कटोरी में ले लेते हैं। सेकंड थिंग जो हमें चाहिए इसके लिए वो है शेविंग क्रीम। यस, आप शेविंग क्रीम कोई सी भी ले सकते हैं। मैं यहाँ पर वीजॉन शेविंग क्रीम यूज़ कर रही हूँ। आपके घर में कोई सी भी शेविंग क्रीम है आप कोई सी भी ले सकते हैं, क्योंकि वर्किंग सबकी सेम है। थोड़ी सी लिटिल बिट अमाउंट ही हमने इसकी लेनी है। इसके बाद मैं इसमें ऐड करने जा रही हूँ वाइट विनीगर। यस, तो आपके घर में अगर वाइट विनीगर नहीं है तो आप पानी भी ले सकते हैं। वैसे मैं वाइट विनीगर ही इसमें मिक्स कर रही हूँ। ठीक है, एक ब्रश की हेल्प से हम इसका एक पेस्ट रेडी कर लेंगे। ठीक, अब हम साफ़ सुथरा एक बर्तन ले लेंगे और उसके ऊपर चांदी का जो भी सामान आपने साफ़ करना है वो रख लीजिए और इसके साथ ही जो पेस्ट रेडी किया है वो भी रख लीजिए। अब इस पेस्ट को हमने चांदी के जो भी आपने क्लीनिंग करनी है, जैसे चांदी की प्रतिमा मैं क्लीन कर रही हूँ तो इसके ऊपर मैं इस पेस्ट को अप्लाई कर लूँगी। ठीक है, पेस्ट को अच्छे से हमने अंदर बाहर ऊपर नीचे अप्लाई कर देना है। इसके साथ ही आप प्लेट के ऊपर देखिए, प्लेट के ऊपर कितनी डस्ट हो गई है। वो इस वजह से कि चांदी की प्रतिमा में जितनी भी डस्टिंग थी वो सारी रिमूव हो रही है। ओके, तो ब्रश की हेल्प से इसे अच्छे से अप्लाई करने के बाद हम इसे लगभग 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देते हैं। 10 मिनट बाद हम इसे फिल्टर्ड वाटर से साफ़ कर लेंगे। अगर आप चाहें तो इसके लिए आप ब्रश का यूज़ भी कर सकते हैं। ब्रश की हेल्प से भी इसे घिस करके और पानी के यूज़ से इसे साफ़ कर सकते हैं। अब आप इसे एक साफ़ सुथरे सूखे हुए कॉटन के कपड़े से अच्छे से साफ़ कर दीजिए ताकि इसमें पानी की एक भी बूंद ना रहे।
Now look the difference. इसी तरह के टिप्स एंड ट्रिक्स आगे भी पाने के लिए वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। Thank you so much, bye bye.